हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों, आज का एक खास वीडियो दसवीं बोर्ड परीक्षा 2020 से संबंधित है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की दसवीं क्लास की बोर्ड की कॉपी है। और इस वीडियो में हम जानेंगे कि दसवीं बोर्ड की जो कॉपियाँ हैं वो किस प्रकार चेक होती हैं और आप किस प्रकार उसमें उत्तर लिखें मैथ्स की कॉपी में, यानी कि गणित की कॉपी में, ताकि आपको पूरे में से पूरे नंबर मिले। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और पास के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा मैं आपको तुरंत वीडियो के माध्यम से आपको सूचना दे दूंगा। तो रिज़ल्ट के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तो अभी सब्सक्राइब कर लें। ये कॉपी 2019 के एग्ज़ाम की है, जो एग्ज़ाम गणित का शुक्रवार 22 मार्च को हुआ था, उसकी कॉपी आपके सामने है। तो किस प्रकार आप भी गणित की कॉपी में अपने प्रश्नों के उत्तर लिखें ताकि आपको पूरे में से पूरे अंक मिले, और बोर्ड में के जो एग्ज़ाम होते हैं उनकी कॉपियाँ किस प्रकार चेक होती हैं, गणित में किस प्रकार नंबर दिए जाते हैं, तो इस वीडियो में हम ये सारी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो ये प्रश्न नंबर एक है, बासठ का इसमें वर्ग पूछा था, तो स्टेप के नंबर इसमें दिए गए हैं और इसमें पूरे में से पूरे नंबर मिले हैं। दूसरा प्रश्न वैदिक गणित का ही है, सूत्र परावर्ती योज्यत के प्रथम अनुप्रयोग से संबंधित है, इसमें भी स्टेप के नंबर मिलते हैं और पूरे में से पूरे नंबर इसमें मिले हैं। तीसरा प्रश्न यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से है और ये बोर्ड एग्ज़ाम 2019 का जो टॉपर स्टूडेंट है उसकी कॉपी आपके सामने है कि उन्होंने किस प्रकार लिखे कि उनको पूरे में से पूरे यानी कि हंड्रेड बाई हंड्रेड नंबर मिले। तो ये आपके सामने है बोर्ड की कॉपी। और बोर्ड एग्ज़ाम में लिखते समय अपने हैंड राइटिंग्स का खास विशेष ध्यान रखना होता है। इसके साथ ही जो स्टेप है, स्टेप के नंबर इसमें आपको दिए जाते हैं। तो आपके भी अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ हो तो ज़रूर बोर्ड एग्ज़ाम में आप अपनी हैंड राइटिंग और स्टेप सही लिखें। और पेपर सॉल्व करते समय ये ध्यान रखना है कि वापस प्रश्न नहीं लिखने हैं, केवल इसमें डायरेक्ट आपको पेपर सॉल्व करना है। बार बार प्रश्नों को लिखने से कोई फ़ायदा नहीं होता इसमें। बोर्ड एग्ज़ाम में केवल आपके आंसर चेक किए जाते हैं, तो आप ये भी विशेष ध्यान रखें। ये बोर्ड एग्ज़ाम, ये दसवां आठवां प्रश्न प्रायिकता का है। तो लिखते समय हिंदी का भी विशेष ध्यान रखें इसमें कि किस प्रकार इसमें हिंदी लिखनी है, चित्र बनाते जाएं और चित्र को विशेष नामांकित करें ताकि आपको पूरे में से पूरे अंक मिले। तो ये बोर्ड एग्ज़ाम की कॉपी आपके सामने है।
ये ग्यारहवा प्रश्न बयालीस का घन इसमें ज्ञात करना था। तो बहुत ही शानदार तरीके से इसमें आंसर दिए गए हैं और इस स्टूडेंट को अस्सी में से अस्सी नंबर मिले थे कॉपी में से और बीस नंबर इसके यहाँ से भेजे होंगे तो सौ में से सौ नंबर इसके मिले हैं। तो ये अपरिमेय संख्या का हर बार प्रश्न पूछा जाता है तो आप भी इसको अच्छे से तैयार कर लें ताकि आपके भी इसमें पूरे में से पूरे नंबर मिले। और इस तरह लिखे आप भी ताकि आपको पूरे में से पूरे नंबर मिले। और सवाल में दिया गया है, ज्ञात करना है, सूत्र का विशेष ध्यान रखिए गणित में। और प्रश्न को पूरा हल करके सारे उत्तर निकालना है और उसमें उत्तर लिखते समय उसके यूनिट ज़रूर लिखें। क्षेत्रफल है तो वर्ग सेमी, आयतन है तो घन सेमी या सेंटीमीटर क्यूब, सेंटीमीटर स्क्वायर और किसी का क्षेत्रफल मीटर, सेंटीमीटर जिसमें भी हो वो ज़रूर इसमें लिखें। और प्रश्न को करते समय जो सूत्र है उसमें उचित स्थान पर उनके मान रखें और बोर्ड मास के नियम से इसको हल करें। ये बहुत ही शानदार तरीके से आपके सामने कॉपी में प्रेजेंटेशन लिखा गया है। तो इसके उत्तर भी जैसे लिखे गए हैं वैसे इसको नंबर मिले होंगे। ये आप देख सकते हैं पूरे में से पूरे इसको नंबर दिए गए हैं इसमें। तो क्यों ना आप भी इस तरह से प्रश्नों के उत्तर लिखें ताकि आपको भी बोर्ड एग्ज़ाम में पूरे में से पूरे नंबर मिलेंगे और स्टेप के नंबर आपको मिलते हैं। ये इस कॉपी आपके सामने है, तो ज़रूर आप भी इस तरह स्टेप बाय स्टेप प्रश्नों के उत्तर लिखें। ये सर्वांग समता का क्वेश्चन है। तो आप भी अपने बोर्ड की कॉपी में कुछ इस तरह से लिखें। ये रचना वाला प्रश्न है, बाईसवां प्रश्न, रचना की गई है इसमें। गोले का व्यास दे रखा है और गोले की आयतन ज्ञात करना है इसमें। आयतन दे रखा है, इसमें ऊंचाई ज्ञात करनी थी। एक से पंद्रह तक ये प्रायिकता का सवाल है। एक से पंद्रह तक कुल अभाज्य संख्याएं हैं।
ये ग्राफ और ग्राफ में इस तरह से पैमाना ज़रूर लिखें, इसमें पैमाने के भी नंबर मिलते हैं और डॉट लगाकर इसमें निर्देशांक भी उचित तरीके से दर्शाए गए हैं, तो इनको नंबर भी ये इस तरह से सारणी बनाएं। ये अट्ठाईसवां प्रश्न निर्देशांक ज्यामिति से है, वर्ग सिद्ध करना है इसमें, समकोण, समकोण सिद्ध करना है इसमें। ये इनको सप्लीमेंट्री ली गई थी, तो काफ़ी अच्छा इन्होंने काम कर रखा है। ये बारंबारता सारणी बना के संचय बारंबारता माध्यक इसमें ज्ञात किया गया है, तो आप भी इस तरह से माध्यक करते समय इस तरह से लिखें ताकि अच्छे से आपको इसमें नंबर मिलेंगे। ये बहुलक किया गया है इसमें, तो काफ़ी अच्छी प्रदर्शन इसमें किया गया है इस कॉपी में, और नंबर भी आप देखना इसमें पूरे में से पूरे नंबर है। और ये सत्ताईसवां प्रश्न है साइन कॉस टेन का, तो बहुत ही अच्छी स्टेप। ये कॉपी आपको पसंद आई होगी, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और दसवीं क्लास के रिजल्ट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे में से पूरे जो रिजल्ट हैं उसकी जानकारी मिलती रहे। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।